हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज मैं आपको इस वर्ष 2020 के अंतिम केवल दो श्रेष्ठ मुहूर्त हैं भूमि पूजन के, उनके बारे में बताऊंगा। मुहूर्त का समय भी बताऊंगा और किन राशि वालों के लिए ये दो मुहूर्त श्रेष्ठ रहेंगे। केवल दो मुहूर्त ही हैं तो किन राशि वालों के लिए श्रेष्ठ रहेंगे उनके बारे में भी बताऊंगा। बहुत से लोग 2021 के भरोसे बैठे हुए हैं कि जनवरी, फरवरी, मार्च में मुहूर्त कर लेंगे भूमि पूजन का। तो आपको स्पष्टतया बता दूं कि अगले वर्ष 2021 में 17 जनवरी से लेकर 20 अप्रैल के बीच में कोई भी मुहूर्त शुभ नहीं मिलेगा, चाहे विवाह का हो, चाहे गृह प्रवेश का हो, चाहे भूमि पूजन का हो। अर्थात भूमि पूजन और गृह आरंभ एक ही बात है। तो कोई भी मुहूर्त आपको 20 अप्रैल से पहले नहीं मिलेगा। यदि आप 2021 जनवरी, फरवरी, मार्च और बल्कि 20 अप्रैल तक इसके भरोसे बैठे हुए हैं तो आप जागरूक हो जाएं। और ये जो मुहूर्त मैं बता रहा हूँ दो 2020 के अंतिम मुहूर्त, इनको आप भूमि पूजन में ले लेवें, अन्यथा फिर आगे आपको श्रेष्ठ मुहूर्त 20 अप्रैल बाद ही मिलेंगे, अर्थात 20 अप्रैल 21 बाद ही मिलेंगे। एक श्रेष्ठ मुहूर्त देवशयन से पहले मैं 26 अक्टूबर 2020 का बता चुका हूं। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो अवश्य देखें। और जो लोग निरंतर मुहूर्त जानना चाहते हैं हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। यहाँ पर नीचे सब्सक्राइब का लाल बटन है, उसे अवश्य दबाएं। इससे आने वाले समय में आपको सभी मुहूर्त समय पर मिलते रहेंगे, अन्यथा आपको जानकारी नहीं मिल पाएगी। तो इस बात पर भी विशेष ध्यान लगावें। और दो श्रेष्ठ मुहूर्त कौन से हैं इस वर्ष के अंतिम? सबसे पहला मुहूर्त है कार्तिक मास शुक्ल पक्ष एकादशी बुधवार दिनांक 25 नवंबर 2020, उत्तरा भाद्र उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र है और इस नक्षत्र में शुभ कार्य विशेषकर भूमि पूजन तो किया जाता ही है। अर्थात आप नया मकान बना रहे हैं, उसकी नींव रखना चाहते हैं तो जो समय बता रहा हूँ, इन समयों में आप नींव रख सकते हैं। पांच पत्थर पूजन करके भूमि में रखें और शिलान्यास प्रारंभ करें। शिलान्यास की विधि पूर्व के एक वीडियो में मैं बता चुका हूं, उसे आप अवश्य देखें। शिलान्यास किस कोने में करना चाहिए, कौन सा कोना शुभ रहता है, उसके बारे में मैंने बताया है कि अग्नि कोण, पूर्व और दक्षिण के बीच वाले कोने से शिलान्यास प्रारंभ करना चाहिए। 25 नवंबर 2020 के श्रेष्ठ मुहूर्त कौन-कौन से हैं? सबसे पहला मुहूर्त है सुबह 8:45 से 10:45, धनु लग्न है, और दूसरा है दोपहर 12:30 से 2 बजे के बीच में। ये दो मुहूर्त हैं इस दिन, 25 नवंबर के दिन। इन दोनों मुहूर्तों को आप ले सकते हैं। इसमें आप भूमि में पांच पत्थर नींव में रख सकते हैं। लेकिन बहुत से लोग यह सोचेंगे कि 12:30 बजे बाद तो राहु काल लग जाएगा। यदि आप ऐसा मानते हैं तो आप फिर सुबह वाला मुहूर्त ही कर लें, 8:45 से 10:45 वाला। लेकिन 12:30 से 2 वाला मुहूर्त भी बहुत ही उत्तम और श्रेष्ठ है। इसमें राहु काल का कोई दोष नहीं लगेगा। हाँ, यदि आप खुदाई, नींव की खुदाई प्रारंभ करना चाहते हैं तो इसी दिन सुबह जल्दी नींव की खुदाई भी शुरू कर सकते हैं। एक कोना खोद कर तैयार रख लें। ईशान कोण, उत्तर और पूर्व के बीच वाला जो कोण है, वहाँ से खुदाई आपको प्रारंभ करनी है और नींव की भराई हमेशा अग्नि कोण में ही करनी चाहिए। इस बात को अवश्य ध्यान में रखें। और भी डिटेल जानना चाहते हैं तो पूर्व का एक वीडियो अवश्य देखें जिसमें शिलान्यास के बारे में मैंने बताया है। इस दिन मेष, सिंह, धनु राशि वाले भूमि पूजन नहीं कर सकते। 25 नवंबर के दिन मेष, सिंह और धनु राशि वालों के लिए श्रेष्ठ मुहूर्त नहीं है। अन्य राशि वाले इस दिन शुभ कार्य कर सकते हैं, लेकिन पूजन में, भूमि पूजन जो होगा उसमें पति पत्नी दोनों बैठेंगे पूजन में। ऐसी स्थिति में यदि पति की राशि मेष, सिंह, धनु है, लेकिन यदि पत्नी की राशि अन्य है, तब भी आप इस दिन भूमि पूजन कर सकते हैं। आपके पिता, आपके भाई के नाम के आधार पर, उनकी राशि के आधार पर उनको भी पूजा में बिठाकर आप शुभ कार्य कर सकते हैं। अब दूसरा मुहूर्त सुने, कार्तिक शुक्ल पूर्णिमा सोमवार, रोहिणी नक्षत्र है, दिनांक 30 नवंबर 2020, श्रेष्ठ नक्षत्र है। इस दिन भी ईशान कोण से ही खुदाई प्रारंभ करनी है। उत्तर और पूर्व के बीच वाले कोने से खुदाई प्रारंभ करनी है। और इस दिन के श्रेष्ठ मुहूर्त हैं, दो मुहूर्त हैं। पहला मुहूर्त कुंभ लग्न, दोपहर बारह पंद्रह से एक बजकर चालीस मिनट तक रहेगा। एक अभिजीत मुहूर्त भी है, दोपहर बारह बजकर दस मिनट से बारह बजकर पचास मिनट तक रहेगा। तो इस बात को भी नोट कर लें। इस दिन मिथुन, तुला और कुंभ राशि वालों का चंद्रमा शुभ नहीं है, इसलिए मिथुन, तुला, कुंभ राशि वाले इस दिन शुभ कार्य नहीं कर सकते। लेकिन वापस वही बात, पति पत्नी में एक की भी राशि भिन्न है, इससे मिथुन, तुला, कुंभ नहीं है तो कर सकते हैं। तो ये दो श्रेष्ठ मुहूर्त हैं इस वर्ष के अंतिम दोनों श्रेष्ठ मुहूर्त आपके सामने मैंने रख दिए। आप चाहें तो करें, यदि नहीं चाहते हैं तो फिर आपको 20 अप्रैल बाद ही मुहूर्त मिलेंगे। ऐसा कोई भी मेरा वीडियो नहीं आएगा जिसमें मैं आपको जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल के मुहूर्त बताऊं, क्योंकि उस समय मुहूर्त है ही नहीं। गुरु शुक्र अस्त रहेंगे। हाँ, कुछ मुहूर्त ऐसे भी हैं जो आपको पंडितों द्वारा बताए जाएंगे देवशयन से पहले इसी वर्ष, जैसे उनतीस अक्टूबर, बारह नवंबर, तेरह नवंबर, इक्कीस नवंबर, ये मुहूर्त जो हैं ये सामान्य हैं, श्रेष्ठ नहीं है। देव उठने के बाद, जैसे 25 नवंबर को देव उठेंगे, उसके बाद के मुहूर्त जैसे 5 दिसंबर, 10 दिसंबर, 11 दिसंबर, ये भी सामान्य ही हैं। आवश्यकता विशेष हो तभी करें। लेकिन 25 नवंबर और 30 नवंबर भूमि पूजन के सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त हैं, इन्हें ना चूकें। यदि आप नया मकान बनाना चाहते हैं, आपने प्लॉट खरीद लिया है, तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से सुनें और 25 नवंबर और 30 नवंबर का मुहूर्त आप कर सकते हैं। और भी कोई जानकारी चाहते हैं तो आप मैसेज करेंगे तो अवश्य बताऊंगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।